बिहार में अगले 24 घंटों के दौरान बादल कहर बनकर बरस सकता है इस बाबत मौसम विभाग ने लोगों से सतरक रहने की अपील की है इस दौरान जहां तहां ठनका भी गिरने की संभावना है सुबे के 14 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है वहीं 13 जिलों में भारी बारिश के बाद फ्लैश फ्लर्ट का भी अलर्ट जारी किया गया है जिसको लेकर आपदा परबंदन विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान सतरकता बरतने की अपील जारी की है उधर पूरे बिहार में बादल छाय रहने और हलकी से मध्यम दर्जे की बारिश होने का अनुमान लगाया गया है उत्तर बिहार में बारिश और बिजली गरजने की अधिक संभावना है ऐसे में लोगों को सचेत रहने की सलाह दी गई है वहीं पटना से लेकर मुंगेर तक गंगा के जलस्तर में कमी आने से लोगों ने जहां राहत की सांस ली वहीं उत्तर बिहार में फिर से बार का अलर्ट जारी हो गया है अगले 48 गंटे तक राज्यम में बारिश का सिलसला जारी रहने की संभावना है नेपाल में पिछले 24 गंटों से हो रही भारी बारिश के कारण गंडक नदी और पहारी नदियों में उफान की संभावना है बिहार जलसंसादन विभाग ने पशिमी चंपारन, पूर्वी चंपारन, सीता मडी, वैशाली, पटना, जहानाबाद, मदुबनी, भोजपूर, मजफरपूर, गुपाल गंच, सीवान, सारन जिलों में अलर्ट जाली कर दिया है पूरा हाल है रहिमपूर तीनों, पंचायत का और खास तोर से दक्चनी का टोटल गाउं, बर्खंडी टोला, जंगली टोला, मतार, सोसाइटी टोला, मुजवरबा, इंगलीज, एकनिया, कम जग मुहलनों का और गाउं का हालत खराब है, खगड़िया का सैक्रो गाउं, आज बुरे हाले में है, देख लिए प्रसासन को एक थोड़ा भी ये नहीं है, कि कम से कम यहाँ पर सुखा रसन, अभी आप घूम रहे होंगे, आपको पता चल रहा है कि बहुत सारे घरों में चुला नहीं जल रहा है, वहा कोई मतलब नहीं है, कि वहाँ बार घोसीत होगा तब करेंगे, बार आपको कब घोसीत होगा, सारा रिकॉर्ड टूट रहा है, दोजार एकीस का दोजार सोलर में जो हाइट था पानी का, उसको क्रोस कर रहा है पानी, अभी तक कोई इंतिजाम नहीं है, मेट बाल बच्चा आपको सब्सक्राइब कर दोन है, इक गोर दीन है, कना बेवधकितः की खाती नहीं है? अखेन लोग कोई बेवस्ता ने चे चोगी पर रहे चे बाल बट चासर चोगी ये पर सथ वाप संसें का खाये चे की खाये चे खाये तो इसे जु के खाये चे का है कैसे अजए आक कृु झाल में झाये बां